लगतार यही बात सामने आता है कि नरेंद्र मोदी के ये एक एजेंट है बाजपा के ये एजेंट है और इसके अलावा कोई कमेंट जो है नहीं आता है लगतार ये कमेंट आता है कि बाजपा के एजेंट है और कहीं न कहीं ये सावज हलकता भी है बाजपा के ही नेता सिर्फ तो यह इतने लोग जो सामिल होड़े वो लोग बेवकूफ है तीन लाग चार लाग लोगों का अंतजाम नौबट पुर में किया है एक अंध विश्वास होता है एक लोगों में आस्था होती है अगर कोई बाबा होता है आसाराम बापु को लेकर के भी लोगों में बहुत ज होका है आपकी फिटनिस का राज क्या है आश्वेल रस यह एक ही बॉकल में है स्ट्रेस, वीकनेस, अचेजिटी, एबिसिटी, हेर फॉल, स्किन की हर परेशानियों का एक ही हर आश्वेल लाइफ, डियाबटेस फ्री लाइफ नमस्कार आप देख रहें नबिसी 24 और मैं हूँ आपके साथ मानसी बागेश्वर धाम वाले बाबा आज पटना पहुच चुके हैं उनके पटना आगमन को लेकर काफी समय से राजनीती जो थी वो काफी जोरो सोरो पर चल रही थी बहुत विरोत के बावजूत आज धिरे धिरेंद्र सास्त्री पटना पहुचे हैं बताद एक एरपोर्ट पर उनका भव्व स्वागत किया गया है उनके साथ मनोस्तिवारी भी मौजूत थे और साथी साथ गिरी राज सिंग भी मौजूत थे पताद एक उनके आगमन कोले के राजनीती बहुत जोरो पर थी तो ते धिरेंद्र सास्त्री पटना पहुच गया है तेजपरताप जो लगतार बात कर रहे थे कि RSS के बाद उन्होंने DSS बनाया था उनका सारा DSS कहीं न कहीं फेल हो गया कहीं कुछ नहीं दिखा तो कहीं न कहीं तेजपरताप पे हसते हुए धिरेंद्र सास्त्री नजर भी आए जब धिरेंद्र सास्त्री से सवाल किया गया पत्रकारों ने सवाल किया कि आपका बिरोज जो है वो काफी तेजपरता प्यादाओ कर रहे थे तो पीछे से गरीराज सिंग उसी गाड़ी में जिस गाड़ी से धिरेंद्र सास्ती पटना एरपोर्ट से होटल पनाश पहुँच धिरेंद्र सास्त्री से सवाल किया गया तो पीछे से गरीराज सिंग ने कुछ बोला जिस पर धिरेंद्र सास्त्री ने काफी ठाहाका भी लगाया तो इससे साफ होता है कि तेजपरता प्यादों का ड़र धिरेंद्र सास्त्री में बिलकुल भी नहीं है और धिरेंद्र सास बात करते हैं वो उसके लिए बिहार आया है हनुमत कथा करने बिहार आया हैं और तमाम बाते जो है उन्होंने मात्र 30 सेकेंड में एक छोटा सा वड़र सबकुछ जो है वो किलियर कर दिया और एक चीज खासकर देखने वाली बात उनके सुनने वाली बात थी कि बिहार में बिहार में जो बिहार के मुख्य मंत्री हैं उनको बिल्कुल भी भूल गए और एक चरब से अगर इसको राजनीती से जोड कर जिस तरीके से देखा जा रहा है तो ये बिल्कुल कोई गलत नहीं है एक भी महागडवंदन का कोई भी नेता पटनाई अरपोर्ट पर नजर नही आया तमाम भाजपा के बरेनेता जो है वो पहुंचे एडासिंग पहुंचे पाटले पुत्रा के सांसद रामक्रेपाले आदा पहुंचे सांसद मनोस्तिवाडी खुद बाबा धिरेंद्र सास्तरी को पटनाई अरपोर्ट लेकर आए मध्यपरदेश से उनका जो लेकिन तेज परता प्यादाव नजर नहीं है इस पर तो राजनीती जो है काफी गर्म है अब सवाल लगतार भातावाले निता करेंगे कि आखिर गया तो कहां गहीं यह तेज परता प्यादो जो लगतार यह कह रहे थे सेना बना रहे तेज परता प्यादो जो है अब लगतार घिरते हुए नजर आ रहे हैं अब कुछ कहा नहीं सकता हो सकता है मैं खी डर गया हूँ अब उनमें इस बात का डर होगया हुआ की अब मेरे पास बhati 50 से नह है 100 से नह है 200 से नह है और यहां कहा तीन लाक हुनका जो से Lahith हम भी पर चड़ गर वार कर सकता है तो उसकता हंगい तेश परता हुआधो का इस बात का भय हो गया एंगा उख सर्कार बिहार में this परता प्याद grateful की महाँगरपन्धन की बिहार में तरकार है जहाद सर्कारल व है यह यह परता प्यादा उद्हूथ ह्साष्ट और है कित अब सायद वहाव सकते हैं क्योंकि खुद ब्यार के मुख्या मंतरी नितिश्कुमार ने उनको सारा प्रोटेक्शन जो है वो दे दिया वहीं देखने को उनका मिला कि सिधे पहुंच गए कहां तो राजपती के पास दौर्पदी मुडमूर के पास पहुंच गया और वहां से उन्होंने ब्यार के मुख्या मंतरी नितिश्कुमार को कॉल करवा है कि हम बिहार जा रहा है हमको वहां प्रोटेक्शन चाहिए वहां हमको साड़ा सुविदा चाहिए और जैसे ही धिरेंद सास्त्री पटना है साब तौर पर उन्होंने का सब चीजे का मतलब जो है इंतजाम जो है पुक्ता ठारिख है और आज से सतरह तारिख तक उनका प्रोग्राम नौबद पुर में चलेगा तो मुख्या मंतर को भी इन्वाइट किया गया है तो क्या लगता है यह दोनों पहुंचेंगे तो कहीं न कहीं इस साफ होता है उनके इस बातों से कि तेज़ अश्वे आदव जो है वो हनुमन्त कता में नहीं पहुंचेंगे हाँ नितिश कुमार को जाना चाहिए क्योंकि वो बिहार के मुख्य मंतरी है और अगर वो नहीं जाते हैं तो कहीं न कहीं इसका बहुत बड़ा उन पर इपक्ट पड़ेगा क्योंकि अगर वो नहीं जाते हैं तो लोग कहेगा कि देखिए मुख्यमंत्री नहीं गए बियार के मुख्यमंत्री नहीं गए मुस्लिम का इद होता है या कुछ होता है तो वहाँ चले जाते हैं हिस्टार पाटी में चले जाते हैं लेकिन कोई हिंदू का हनुमन्त कथा हो रहा है भगवान का मतलब सब कुछ होड़ा तो वहाँ नहीं पहुंचे तो इस बात को लेकर के लगतार अब देखने वाली बात है कि वियार के मुख्यff Budhauger पहुंचते हैं और सिब परताप विए परा रागा बना तो पहले सेही करे थे पहलों बहारा पागलों में बहारा रा रहूं तो यह पागल वो तेज ताIl यहार वासी को अगर पागल नहीं बनाएंगे तो मेन असली पागल जो है उसको कैसे हम पागल कहेंगे कह पाएंगे अच्छा ठीक है यसी कि अब दिरेंद सास्त्री हैं लोग उनको कहते हैं कि वो चमतकारी बाबा है साक्षात बजरंग बली के रूप हैं लोगों के मन की बा अब भरोसा नहीं करते हैं जो सचाही है बिल्कुल अगर अगर यह राजनिती अगर नहीं है तो सिर्फ भाजपा के ही निता क्यों कॉंग्रिस की निता क्यों नहीं आस तक दिरेंद सास्तरी के पास पहुचे सबसे बड़ा सवाल यह है लगतार यही बात सामने आता है कि न भाजपा के एजेंट है और कहीं न कहीं यह सावज हलकता भी है भाजपा के ही नेता सिर्फ नजर आए तो यह इतने लोग जो सामिल ओड़े वो लोग बेवकूफ है तीन लाग चार लाग लोगों का अंतजाम नौबत पुर में किया है एक अंध विश्वास होता है एक लो बाबा कहा है उनको लेकर भी आस्ता होती थी उनको लेकर के भी राजनिती होती थी आज वो कहा है यह तमाम बाबा कहा है भाजपा अगर राजनिती नहीं करते है अगर वो भाजपा के एजेंट नहीं है तो सिर्फ हिंदू राष्ट बनाने की जो बात होती है वो सिर्फ भ देस है हिंदू मुस्लिम सी किसाई सब का है समिंदान में इस तरीके का कुछ नहीं लिखा गया है कि सिर्फ यह देस हिंदू का है भारति यह कैसा दीश जहां हर समुदाई के लोग रहते हैं उनको वहां आकर ये कहा जा रहा है कि हम हिंदू राष्ट बनाएंगे हम हिंदू कथा करिए हनुमान कथा करने भी हार आए हैं या बाबा बागेश्वर धाम में आप हनुमान हन्मत गता करते हैं आप उतना ही किजिए भालतू का प्रोगेंडा ये सब मत महला ही हिंदू मुस्लिम को बाटने कि कोई आपको अवेशक्ता और कोई आपको अधिकार नहीं दिया है न सविधान अधिकार दिया है न देश की जन्त आपको अधिकार दिया है लेकिन अगर आप लगतार ठीक है सनातन धर्म को आप एक अत्रित किजिए एक जुट किजिए वो आपका अधिकार है लेकिन अगर जहां आप यह बात करते हैं कि पुरा देश को जो है हम हिंदू राष्ट बना देंगे मुस्लिम सीकिसाई को एक तरफ से अपसाब तरफे करें कि भगा देंगे देश से बाहर तो आपको यह कौन बो लागती है सब बाते जो बोली है कही ना कहीं भासबा के सारे पर आप चलते हैं और बात रही किसी का नाम बता देना परचा खोल देना सुभानी सा है जाकर उनको देख लिजे बहुत ऐसे पढ़े लिखें लोग हैं जो आपको बैटे बैटे आपका चेड़ा पर के फेस रेडिंग करके आपको हर कुछ आपके बारे में बता देंगे और नाम वहां बताना यह कोई बहुत बारा नहीं है मन का बात बैटे बैटे यहां पटना में कितना लोग है जो बता देगा आपका कि मन का मन में चल क्या रहा है और आपसे सवाल करके लिख के पूछ लेगा कि अई बात तो यह सर्व पढ़ाई एजुकेशन है अगला पढ़ के लिख की आया है साइकलोजी इसको कहते हैं तो कहीं न कहीं फालतू बात है कि हम हिंदू राष्ट मनाएंगे अज कल राम नाम पर भी राजनिती हो रहा है जैस्री नाम के नारे लगा लो राजनिती है अगर राम अगर देखे भगवान का नाम को तो बिलकुल बदनाम कर दिया गया है देश में भारत देश में भगवान का नाम को इतना बदनाम किया जा रहा है राम जैसरी राम नाम मतलब राम के नारे को इतना जादा उचाला जा रहा है इतना जादा गंदा किया जा रहा है राजनिती इतने गंदी हो रही है देश में किसका कोई हद नहीं है भगवान का नाम इस तरीके सुचालना कहीं न कहीं बहुत गलत है भगवान का मन में नाम आदमी को लेना चाहिए न कि बस जैस्री राम जैस्री राम अरे यार क्या है जैस्री राम भगवान का नाम है पाकिस्तान और मक्का मदीना में जाकर बनाएंगे वहां बैटके बोलने का अगर ब्रागनिती अगर आप नहीं करते हैं अगर आप इस तरीके का बयान देना आपका कितना ये ठीक है आप पाकिस्तान के नाम पे भारत दिल्स के मुस्लिमों को एक तरह से गाली देते हैं पाकिस्तान और मक्का मदीना नाम का लेकर भारत दिल्स के आप मुस्लिमों को गाली दे रहे हैं तो कईनक ये बहुत गलत है इसका बिरोद हर इंसान करता और करता रहेगा हिंदू राष् आप अपने दिल में आप खुछ सोचिए कि यह कितना सही है तो बाबा 15 तारिक को पड़्ची निकालेंगे और लोगों के मन के बात को जानेंगे तो उस दिन वाकरी सचाई पता चलेगी कि यह बाबा चमतकार है या नहीं देखिए बाबा का चमतकार तो उसी दिन सब कुछ क का नाम नहीं लेना चाहूंगा सब कुछ आपने भी देखा है कि वह क्या है नहीं क्या कुछ ते बाबा और कैसे बाबा लोगों का मन का बात जानता है हम लोग अच्छे तरीके जानते हैं वले लोग अंधुकार धिरेंदर सास्तुरी की बात है विहार आगमन पर तेजपर्ताफ नकर टेशन परना पिरेंदर सास्तरी पटना पहुंच गये नौबत पुर्टरेत पाली पहुंचेंगे साम को चार बजे से लिए के साथ बजे तक हनुमंत कता कहेंगे लोग सुनने जाएंगे बात रहा हिंदू-मुस्लिम का तो उन्होंने साफ कर दिया कि हम हिंदू-मुस्लिम करने नहीं आय है बिहार हम हिंदू-मुस्लिम ही करने आये हैं हम अपने सनातन को एकत्रित करने ही आये हैं फालतु-काम्यहाम करने कोई नहीं आये और तेश-परताप यादों पर है है कर भी दिये तो आपने देखा कि बागिश्वर बाबा जब बिहार आए तो उनसे सवाल किया गया तो उन्होंने जवाब दिया कि बिहार में बहार है और साथी साथ उनसे जब पूछा गया कि बाबा विरोत किया जा रहा है कि आप हिंदू-मुस्लिम करते हैं तो उनका जवाब ये आय कि हम हिंदु मुस्लिम नहीं करते हैं हम सिर्फ हिंदु हिंदु करते हैं आपको बता दिए कि बाबा बागेश्वर पटना पहुच चुके हैं तीन बज़े से नौबतपुर में उनका कारिक्रम जो है वो सुरू होना है तो उस वक्त वो वहां पहुचेंगे और 17 तारिक तक जो है उनका प्रोग्राम वहां पर चलेगा और 15 तारिक को वो परची निकालेंगे और लोगों के मन की बात को जानेंगे तो यह वाकई पता चल जाएगा कि वो चमतकारी है या नहीं तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ एंबीसी 24 पर